हेलो ग्योर्स, स्वागत आपका मैं यूट्यूब चैनल रे टीचा एक्जाम में तो कैसे हैं आप लोग आई होप की अफसोस्त होंगे और मस्त होंगे तो दोस्तों बात करेंगे आप एक हो न्यू पेज़ डेट मिस्ट नोटिफिकेशन के बारे में करने में इंट्रेट हैं तो यह कुछ इंपोर्टन पॉइंट्स नोटिफिकेशन पर चलेंगे जहांने पॉइंट करेंगे लेकिन चलने से बास चेक कर लेज़ें वहां पर लिंक दिये गए हैं इसके लाँ हम नोटिफिकेशन पर चलेंगे बात करेंगे आपके जो पिएजडी का नोटिफिकेशन उसके बारे में तो यहां अगर हम बात करें आपके उनिवर्सिटी की तो बाबा साहब भीम राव मेड़कर बिहार पतने माँगे कि जो कि आपको मुझफर पूर बिहार में देखना हो क्यों मिलेगी बहुत ही बैरी अनिवर्सिटी रखते हैं तो जरूरा वह बने की जगा यह आपका नोटफिकेशन और यहां पर आपका नोटिफिकेशन एक नो 2.30 को पुबीश किया गया था लेकिन यहा पर हम other notifications की बात करेंगे तो उसके अधार पर यहां पर जो भी आपका UGC का regulation रहता है उसके अधार पर यहां पर आपको मैं कुछ points बता दूँगा तो आप उनको ध्यान रखेगा बाकि यहां पर exam pattern के बारे में नहीं बताया गया तो उसके लिए आप यहां पर आफिसल साइट बिजिट करके चेक कर सकते हैं तो यहां पर अगर हम बात करेंगे यहां पर सिर्फ यह advertisement दिया गया है यहां पर बताया गया कि online application form इस्टार्ट हो चुका है पर 2022 के लिए यहां पिएजडी admission test यहां पर आपका चार अक्टूबर 2023 को तो यह आपकी इंट्रेस इंजाम की डेट दे दी गए center की बात करें तो यहां पर campus में या फिर जो भी यहां पर university का home district है वहां पर आपको exam center देखने को मिलेंगे अगर हम बात करें इसके आन्य points के बारे में तो इस notification में नहीं देंगे लेकिन यहां पर अगर UGC का regulation आप read करेंगे तो लगबग वही same points आपके रहते हैं बस यहां पर exam pattern हो सकता है कि आपका change रहेगा यहां पर आपकी eligibility के बात करें तो आपके पास eligibility में 55% marks होने चाहिए concern subjects और अगर आप रिजब categories आएंगे तो आपको 5% का relaxation मिलता है 50% marks होंगे तो यहां पर आप eligible हैं आवदन कर सकते हैं इसके साथ यहां पर अगर हम बात करें आपके exam qualify करने के बारे में तो यहां पर जो candidates सभी candidates को intense exam qualify करने के लिए 50% marks लाइने रहेंगे और जो रिजब category के candidates रहेंगे उनको यहां पर 45% marks ले आएंगे तो exam qualify कर जाएंगे इसके साथ यहां पर अगर हम बात करें exam pattern के बारे में तो exam pattern दोस्तों यहां पर mention नहीं किया गया लेकिन मैं आपको एक idea दिये दे रहा हूं कि जो बिहार की जितनी भी इनुश्टी है उसमें exam pattern में जो आपका first paper रहता है वो दोस्तों यहां पर आपका जो रहता है MCQ type का रहता है यानि यहां पर multiple choice question आपको first paper में देखने को मिलते हैं और जो आपका second paper रहता है वो यहां पर आपका subjective nature का रहता है तो यहां पर क्या रहेगा यह आप जब application form भरेंगे या फिर यहां पर जब exam देने जाएंगे तब ही आपका clear हो पाएगा इसके साथ यहां पर अगर हम बात करें आपके exam के syllabus के बारे में तो यहां पर 50% question आपके research methodology से पुछे जाएंगे और 50% question यहां पर subject specific रहेंगे syllabus की बात करें तो official site आप इसकी visit कर ली जगा साथ वहां पर syllabus दिया हो लेकिन यहां पर अगर यह syllabus नहीं दिया गया होगा तो जो UGC net का syllabus है वही आपका यहां पर syllabus रहने वाला है तो यह यहां पर आपके जो कुछ important points थे जो कि यहां पर बिहार की जितनी नुश्टी है उसके आधार पर मैंने आपको बताया है बाकि यहां पर क्या कुछ specific रहेगा वह आप यहां पर जब application form भरेंगे या फिर notification download करेंगे तब यह आपको पता चलेगा चुकि मैंने यहां पर search किया है तो ना तो मुझे यहां पर ordinance मिला है ना ते हो यहां पर इसका notification मिला है तो आप search कर दी जगा अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है मुझे भी यहां पर मेरे telegram channel में update कर दी जगा तो यह आपके कुछ important points है बाकि यहां पर जो कुछ points रहे गए हम इसके official side पर चल के आपको बता दे रहे हैं कि कैसे आपको यहां पर apply करना है वो सब points हैंब बताएंगे तो आपकी subject भी clear हो जाएंगी तो यह official side का home page है और यहीं पर आप आप आएंगे आपका PhD admission notification हो यहां पर mention किया गए online student service में यह आपका यहां पर registration form दिया गया है तो यहां पर यह आपका जो notification भी मैंने discuss के वो यहां पर दिया गया है तो आप इसे download कर लिजएगा apply करने के लिए यहां पर आप देखेंगे student service लिखा हुआ है तो यहां पर आपको click करना है और जैसे यहां पर आप click करेंगे तो आपके सामने जो जैसे वहां पर अपना login ID password डालेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ interface खुल जाएगा यहां से आप अपने आपको select करना है session आपका यहां पर 22 रहेगा यहां पर आपको अपना program select करना है तो यहां पर PhD select करेंगे यहां पर आपको अपना course select करेंगे तो यहां पर PhD आपको select करने के बाद यहां पर आपको subject देखने को मिलेंगे जो कि यहां पर भोजपुरी है, बहुत नहीं है, कमेश्टी है, कामर्स है, कम्प्यूटर साइंस है, एकनॉमिक से, एजुकेशन है, एलेक्टोनिक से, इंगिलिस, जियोगराफी, हिंदी, हिश्टी, होम साइंस, मैथली, मैनेजमेंट, मैथमेटिक्स, म्यूजिक, परसियन, फिलोसपी, फिजिक्स, प्लिटिकल साइंस, साइकॉलजी, संसेगी, सोसोलीजी, उर्दू और जुलोजी, यह आपकी सब्जेक्श है, आप इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं, और इनमें आप पिएडिक कर पाएंगे, जो भी आपकी डिटेल्स मांगें, उन्हें आप फिल कर पाएंगे, और अपना अपिकेशन फाहरम कम्प्लीट कर सकते हैं, बाग यह पे डेस् बोर्ड आपके सामने पने जो भी होता जाएगा, यहाँ पे नोटिटेल्स में चेक कर लेजएगा, छोगी यहाँ पे नोटिटेल्स में नहीं दे तो एक सामने के लिए, और यहाँ प पूर्ट से दोस्तों आप इन्हें जॉइन कर सकते हैं तो इस नोटिफिकेशन में आपके पेडी से संबंदी सब्सक्राइब किसी प्रका की कोईरी है तो कमेंट बाक्स हमें साफ के लिए ओपेन है कुछ सकते हैं कोसिस करेंगे आपके सभी कोईशन के रिपलाई दिया जाए आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल में पहली वार आनरे ये तो चलों को सब्सक्राइब कर लीजेगा धी जिससे कि वीडियो की लतिश्क नोटिफिकेसन में जब दो somt cervet पहले और को ब में अचले हो कर दोतो हैं